जीने लगा हूँ पहले से ज्यादा, पहले से ज्यादा।
सो हे व्हाट्सअप गाइस, आज हम आपको kinemaster में इसी तरह के स्टेटस वीडियो को बनाना सिखाऊंगा। तो बगैर टाइम ज़ाया किए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ से आपने क्रिएट न्यू में आना है और यहाँ पे आपने sixteen into nine ratio select करके नेक्स्ट करना है और यहाँ से आपने इमेजेस में जाना है। यहाँ से आपने ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपने किनारे से खींच के इसके टाइमिंग को इंक्रीज़ करना है और उसके बाद यहाँ से आपने ऑडियो में आना है। यहाँ से आपने अपना सॉन्ग यहाँ से इंपोर्ट करना है। यहाँ पे मैं ये सॉन्ग इंपोर्ट करता हूँ और उसके बाद यहाँ से आपने लेयर में आना है। यहाँ से आपने टेक्स्ट में जाना है। यहाँ पे आपने अपने सॉन्ग का पहला लाइन यहाँ पे टाइप करना है। यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ। यहाँ से आपने इसको ओके करना है और यहाँ से आपने इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा करना है और उसके बाद यहाँ से आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो भी फ़ॉन्ट पसंद है आप उसको सेलेक्ट कीजिए। यहाँ से मैं सेकंड वाला सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद यहाँ से आपने इन एनिमेशन में आना है। इन एनिमेशन में आपने वाइप राइट सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं और इसके स्पीड को आपने वन से थोड़ा ज़्यादा रखना है। यहाँ से आपने इसको ओके करना है। अगेन आपने इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है। यहाँ से आपने आउट एनिमेशन में जाना है और यहाँ से आपने फेड को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपने इसकी स्पीड को वन ही रखना है और उसके बाद यहाँ से मैं इसको थोड़ा स्ट्रेच आउट करता हूँ और जहाँ पे हमारा पहला लाइन ख़त्म हो रहा है आपने उसको वहाँ से ट्रिम करना है। यहाँ से मैं इसके राइट साइड को रिमूव करता हूँ और उसके बाद यहाँ से आपने लेयर में आना है। यहाँ से मीडिया में जाना है और यहाँ से आपने एक Color Video आपने इंपोर्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ से आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने इसको फुल स्क्रीन पे करना है। यहाँ से आपने इसको ओके करना है और अगेन आपने इसी इफेक्ट को सेलेक्ट करना है। यहाँ से हमने ब्लेंडिंग में जाना है और यहाँ से आपने स्क्रीन पे टैप करना है। यहाँ से आपने इसको ओके करना है। तो यहाँ पे हमारा ये इफेक्ट कुछ इस तरह से वर्क करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा टेक्स्ट यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, लेकिन यहाँ पे ये इफेक्ट बाकी है। तो यहाँ पे आपने इस कलर वाली वीडियो का स्पीड थोड़ा इंक्रीज करके इसको एडजस्ट करना है। यहाँ से मैं इसकी स्पीड को थोड़ा इंक्रीज करता हूँ।
यहाँ से मैं इसको ओके करता हूँ और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पार्ट है मैं उसको रिमूव करता हूँ। यहाँ पे आप इसकी स्पीड को कम या ज़्यादा करके यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ से आपने इसको ओके करना है। तो दोस्तों उसके बाद अगेन आपने यहाँ से अपने टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है। यहाँ से आपने थ्री डॉट्स में आना है, यहाँ से आपने डुप्लीकेट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने इसको ड्रैग करके यहाँ पे लाना है और उसके बाद यहाँ से आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने सॉन्ग का दूसरा लाइन यहाँ पे टाइप करना है। यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सॉन्ग का दूसरा लाइन थोड़ा आगे से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए यहाँ से आपने इसको ड्रैग करके थोड़ा सा आगे ले जाना है। जहाँ पे हमारे सॉन्ग का दूसरा लाइन स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे, तो ये ऑलमोस्ट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। दोस्तों यहाँ पे हमने इसको इस जगह पे एडजस्ट कर दिया है और उसके बाद यहाँ से आपने इस Color Video को भी कॉपी करना है। अगेन यहाँ से आपने थ्री डॉट्स में आना है, यहाँ से डुप्लीकेट में जाना है और अगेन आपने इसको ड्रैग करके यहाँ हमारे दूसरे टेक्स्ट के साथ लगाना है। तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे हमने अपने सेकंड लाइरिक्स का कलर चेंज करना है। उसके लिए आपने यहाँ से इस Color Video को सेलेक्ट कीजिए, यहाँ से आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपने एडजस्टमेंट पे टैप करना है और यहाँ से आपने सबसे नीचे आना है। यहाँ पे आप ये ऑप्शन देख सकते हैं हुए, अगर आप इसको आगे पीछे करेंगे तो इसका कलर चेंज हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और अगर मैं यहाँ लेफ्ट साइड पे ले जाऊँ तो यहाँ पे भी ये कलर चेंज हो रहा है। यहाँ पे आपको जो भी कलर पसंद है आप यहाँ से सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पे मैं ये वाला कलर सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मैं इसको ओके करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपने सॉन्ग का दो लाइन लिख लिया है और इसी तरह आपने अपने टेक्स्ट को और इस वीडियो को कॉपी करके आगे भी इसी तरह लिखते जाना है। यहाँ पे मैं जस्ट इतना ही रखता हूँ और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पार्ट है यहाँ से मैं इसको डिलीट करता हूँ। यहाँ पे सॉन्ग का भी एक्स्ट्रा पार्ट रिमूव करता हूँ और यहाँ से आपने इसको ओके करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और फाइनली एक बार मैं आपको ये वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों इस तरह करके आप भी kinemaster के ज़रिए बहुत ही कमाल का स्टेटस वीडियो बना सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। और अगर आपको kinemaster से रिलेटेड किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। Thank you, best of luck.